Hi developers, welcome back to code step by step. मैं हूं Anil sidhu और typescript के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं access modifier के बारे में। तीन होते हैं बट हम लोग दो ही डिस्कस करेंगे, Public और प्राइवेट। एक और होता है प्रोटेक्टेड, उसके लिए हम लोग एक सेपरेट video बनाएंगे because उसके लिए हमें इनहेरिटेंस वगैरह कुछ की जरूरत होती है, तो वो थोड़ा सा बाद में पढ़ेंगे। ये इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ते हैं पहले। सो, पहला Question होगा कि access modifier होते क्या है, इंटरव्यू Question है। दूसरा इसकी जरूरत क्यों पड़ती है, ये भी इंटरव्यू Question बनता है। और बाद में एक एग्जाम्पल करके देखेंगे Public access modifier का और private access modifier का। और लास्ट में दो इंटरव्यू Question तो ये हो गए हैं, एक दो इंटरव्यू Question आपको और मिल जाएगा इस video के अंदर। सो, पहले थ्योरेटिकल Question के साथ में स्टार्ट करते हैं कि ये होते क्या है। पहली बात तो आपको ध्यान रखना है, जो access modifier होते हैं ये कौन सा होता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का, यानी कि ऊप्स का। तो ये ऐसा नहीं है कि आपको बस TypeScript में मिलेंगे, ये आपको सी प्लस प्लस में भी मिलेंगे, जावा के अंदर भी मिलेंगे और पीएचपी के अंदर भी मिलेंगे। जो भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग होती है सब के अंदर ये चीज़ें आपको मिलेंगी। ठीक है, ये हमने समझ लिया। बट इसका काम क्या होता है, होते क्या है। देखो, access modifier फंक्शंस और प्रॉपर्टीज, क्लास की फंक्शंस और प्रॉपर्टीज की एक्सेसिबिलिटी को डिफाइन करते हैं कि उन फंक्शंस या फिर उन प्रॉपर्टीज को हम लोग क्लास के बाहर भी यूज कर सकते हैं या फिर जस्ट क्लास के अंदर यूज कर सकते हैं, या फिर उस क्लास की जो चाइल्ड क्लासेस होती है ना, जो उसको इस क्लास को इनहेरिट करते हैं, उनके अंदर ही यूज कर सकते हैं। Public का मतलब होता है कि एक क्लास की प्रॉपर्टी को, अगर एक कोई प्रॉपर्टी है फिर फंक्शन है वो Public है, तो हम लोग उसको क्लास के अंदर और बाहर कहीं भी यूज कर सकते हैं। प्राइवेट है तो क्या करेंगे, वो जस्ट एक क्लास के अंदर ही एक्सेस हो सकते हैं, उससे बाहर हो ही नहीं सकते। और जब वो प्रोटेक्टेड होंगे तो वो जस्ट उसकी चाइल्ड क्लास के अंदर जो इस क्लास को इनहेरिट करेगी उसके अंदर ही बेसिकली एक्सेसिबल होंगे। तो उसकी बात हम लोग बाद में करेंगे, अभी हम लोग प्राइवेट और प्रोटेक्टेड की बात करते हैं। ठीक है, सो अब बात आती है इसकी जरूरत क्यों पड़ती है। उसके लिए मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल लेके बताता हूँ। मान लीजिए कि मेरे पास एक क्लास है यूजर नाम से, यूजर्स नाम से है, और इसके अंदर एक प्रॉपर्टी है नेम करके, और बाय डिफॉल्ट ये ब्लैंक है। बाद में एक मेरे पास फंक्शन है सेट नेम करके, सेट नेम लगा लो, अपडेट नेम करके लगा लो, जो भी आपको लगाना पड़े। और ये एक बेसिकली पैरामीटर लेगा जिसके अंदर आएगा, आ, मैं लगा देता हूँ यहाँ पे नेम। ठीक है, और ये नेम क्या करेगा, इस प्रॉपर्टी को अपडेट करेगा यहाँ पे जैसे फंक्शन कॉल होगा। कैसे, आपको बताता हूँ। This dot name equal to name. अब दिस क्या है, दिस एक्चुअली एक जो क्लास होता है ना उसका आप कह सकते हो कि ब्लूप्रिंट ही होता है। जब हमें इसकी कोई भी प्रॉपर्टी यूज करनी होती है, बिकॉज देखो नेम तो पैरामीटर के अंदर भी है और यहाँ पे भी है। जब हमें इस क्लास का ग्लोबल प्रॉपर्टी को यूज करना होगा तो हम लोग यूज करते हैं दिस। अगर मैं इस फंक्शन को भी यूज करना चाहूंगा ना विद इन दिस क्लास, तो मैं क्या लिखूंगा, दिस डॉट सेट नेम। ठीक है, आप कोई प्रॉपर्टी यूज करूंगा तो दिस डॉट नेम हो गया। ठीक है, ये हो गया अब हमारे पास। अब हम क्या करते हैं, आ, एक हमारे पास एक और मेथड है जो है डिस्प्ले नेम।
और अच्छा अब आप बोलोगे कि जो ये फ़ंक्शंस और प्रॉपर्टी है, इनके सामने ना आप प्राइवेट लिखा है ना Public लिखा है तो ये है क्या? बाय डिफ़ॉल्ट ये Public ही होती हैं, ठीक है? बट मैं एग्जांपल दिखा रहा हूँ जहाँ पे इसकी ज़रूरत पड़ती है। मैं यहाँ पे करता हूँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे कर देता हूँ दिस डॉट नेम को प्रिंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ इस प्रिंट को करवाने के लिए, इस फ़ंक्शन को मैं कॉल करता हूँ। यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाऊँगा U one equal to new user ठीक है? ऐसे हमने बना लिया और ये मैं अभी के लिए ले लेता हूँ कॉन्स्ट। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा? U one dot set name और सेट नेम में मैं क्या कर देता हूँ यहाँ पे? लेट से अनिल कर देता हूँ। ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बाद में मैं यहाँ पे क्या करता हूँ? U one dot get name display name ये नेम को डिस्प्ले कर देगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमारी ऑलरेडी एक typescript की जे एस क्लास बन गई है typescript से, और ये ऑलरेडी इंक्लूडेड है इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर। तो इसको रन करके देखते हैं कि हमें क्या आउटपुट मिल रहा है कंसोल के अंदर। तो कॉपी करूँगा पाथ को। अच्छा ये पहले से कॉपी हो रखा है, इसको मैं रिफ्रेश करूँगा, आपको यहाँ पे अनिल मिल जाएगा। तो हो क्या रहा है कि एक फ़ंक्शन हमारा अपडेट कर रहा है और एक फ़ंक्शन हमारे फ़ंक्शन को डिस्प्ले कर रहा है। बट देखिए, ये जो प्रॉपर्टी है ना, नेम है, ये अभी के लिए Public है, तो कोई गलती से आ गई इसको ऐसे भी कर सकते हैं, यू वन डॉट नेम और यहाँ पे कर देगा सिद्धू। ठीक है, और अब आप इसको चेक करना चाहोगे तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पे, अब आपको मिलेगा यहाँ पे सिद्धू। देखो अब क्या होगा, गलती से किसी ने यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया। आप बोलोगे कि बस थोड़ा सा तो कोड है, गलती से कैसे कर देगा। एक बार हमने नेम सेट करा, उसके बाद में हो सकता है कि हमने पचासों ही लाइनों का कोड लिख दिया हो यहाँ पे, और बाद में हमें नेम गेट करने की जरूरत पड़ी हो। ये तो छोटा सा कोड है ना, जब एक प्रोजेक्ट में काम करेंगे तब ऐसा थोड़ी ना होगा। तो इसके लिए कोई गलती से बीच में अगर इस नाम को अपडेट करवा दे तो क्या होगा, तो हमारा आउटपुट अब गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, या फिर हम नहीं चाहते कि कोई भी यूजर इस तरीके से प्रॉपर्टी को सेट करे, तो हम लोग क्या करेंगे इस चीज को प्रिवेंट करने के लिए, हम लोग यहाँ पे लगा देंगे प्राइवेट। ठीक है, अब तक जो भी हम लोग कर रहे थे ये Public access modifier थी। ठीक है, अब मैंने इसको बना दिया Private access modifier. अब देखो जैसे यहाँ पे लाइन नंबर 15 पे इसने एरर दे दिया कि आप इस तरीके से प्रॉपर्टी सेट कर ही नहीं सकते, एरर ही मिल गया। इस लाइन को मैं हटा देता हूं और अब देखो यहाँ पे एग्जैक्टली कोड रन हो गया है, और अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो यहाँ पे अनिल परफेक्टली आ गया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग एक फंक्शन को, एक प्रॉपर्टी को बेसिकली Public और प्राइवेट डिफाइन कर सकते हो। प्राइवेट भी हमने देख लिया और Public हमारे फंक्शंस बने हुए हैं। ठीक है, एग्जाम्पल मिल गया। आप बोलोगे कि ठीक है प्रॉपर्टी का तो आपने बता दिया, अब एक फंक्शन कैसे प्राइवेट हो सकता है ये भी हमें बताओ। ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। तो एक मैंने फंक्शन बनाया गेट नेम लेंथ करके, ये नेम की लेंथ गेट करेगा कि इसके अंदर कितने कैरेक्टर हैं। और मैं यहाँ पे इसको बस यहाँ पे कंसोल कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ this dot name dot length, ठीक है। और इसको मैं यहाँ पे अभी के लिए Public ही है, तो अगर अब कोई इसको गेट करना चाहे तो यू वन डॉट इसकी लेंथ इसको गेट कर सकता है। और अब देखते हैं क्या इसकी लेंथ परफेक्टली आ भी रही है, चार आनी चाहिए, चार आ गई। और अगर मैं ये नाम बड़ा कर दिया, जैसे कि Anil sidhu कर देता हूँ, और अब देखते हैं तो अभी भी मिल गई। अब मान लीजिए कि आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि जो ये वाला नेम गेट नेम लेंथ है ना, ये इंटरनल पर्पज के लिए यूज करना है आपको, बाहर यूज नहीं कर सकते, तो क्या करोगे, तो यहाँ पे लगा दो प्राइवेट इस तरीके से। और अब यहाँ पे जैसी बाहर यूज कर रहे हो तो यहाँ पे एरर आपको मिल जाएगा। क्या एरर मिल गया यहाँ पे, property get name length is private and only only accessible within the class user, ठीक है। तो इस तरीके से यूज नहीं कर सकते। अब इसको कैसे यूज कर सकते हो, अगर मान लो आपको यूज करना हो तो जस्ट यहाँ पे आओ, यहाँ पे पेस्ट कर दो, और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे लगाना है आपको दिस। और अब आओगे, परफेक्टली कोड रन हो रहा है, फाउंड जीरो एरर, और अब भी देखिए परफेक्टली काम यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग फंक्शंस और प्रॉपर्टीज को Public या फिर प्राइवेट बना सकते हो। Thank you so much for watching this video, और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना।